देश भर में रविवार को करवा चौथ का पर्व बड़ी ही उत्साह से मनाया जाएगा। वहीं चंडीगढ़ में करवा चौथ को लेकर रौनक देखने को मिल रही है। इस पर्व को लेकर चंडीगढ़ की सामाजिक संस्था की ओर से महिला पुलिसकर्मियों के लिए खास व्यवस्था का आयोजन किया गया है। वहीं संस्था के अध्यक्ष रविंद्र सिंह बिल्ला का कहना है कि महिला पुलिसकर्मी 24 घंटे अपनी ड्यूटी पर तैनात रहती हैं। उनके पास इतना समय नहीं रहता कि वो खुद के लिए समय निकाल सकें। तो कल करवा चौथ का पर्व है, जिसको लेकर पूरे देश में जो रौनक है वो देखते ही बन रही है। और ये सुंदर तस्वीरें देखिए चंडीगढ़ में सामने आई हैं, जहां महिला पुलिसकर्मियों ने भी अपने हाथों में मेहंदी लगवाई है और करवा चौथ की तैयारियों में ये महिला पुलिसकर्मी भी जुटी हुई हैं।
को देश भर में करवा चौथ का पर्व मनाया जाएगा। इस व्रत की अगर बात करें तो सबसे कठिन व्रत माना जाता है, क्योंकि पूरे दिन का ये व्रत रहता है। महिलाएं चांद देखकर ही अपने व्रत को खोलती हैं। इस वक्त मेरी मौजूदगी चंडीगढ़ में है और आज के दिन हम खासतौर से बात करना चाहेंगे महिला पुलिस कर्मियों का, क्योंकि जिस तरीके की उनकी ड्यूटी 24 घंटे की रहती है, बड़ा ही कठिन जो उनका नौकरी का जो समय रहता है, वक्त रहता है, उसमें समय निकालना बड़ा मुश्किल रहता है। इनसे बातचीत भी करेंगे और आप देख सकते हैं कि मेहंदी यहाँ पर लगाई जा रही है। हर महिला को इंतजार रहता है मैम इस दिन का, क्योंकि अपने पति की दीर्घायु के लिए वो कामना करती है। आप महिला पुलिसकर्मी हैं, कानून व्यवस्था को बनाए रखना, सुरक्षा सुदृढ़ करना आप लोगों के जिम्मे होता है। कितना कठिन है व्रत भी रखना और इस तरीके से ड्यूटी निभाना?
मैम कठिन तो कुछ नहीं है, क्योंकि ये एक पर्व है, सुहागनों का है। तो ये पर्व जो है हर महिला मनाती है, चाहे वो अमीर है, गरीब है, मतलब ड्यूटी वाली है या जॉब वाली, जो भी है, जितनी मर्जी बिजी है, तो वो ये इस पर्व के लिए तो अपना टाइम निकाल ही लेती है। रूटीन में हम इतना मेकअप भी नहीं करते, मेहंदी ये सब चीज़ें कुछ नहीं होता, पर ये दिन ना स्पेशल है हमारे लिए, तो हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि हम ये मेहंदी लगवा रहे हैं और सब कुछ करेंगे, सब कुछ करते हैं हम। इस दिन का स्पेशली इंतज़ार रहता है हमें। और मेनली जो फेस्टिव सीज़न है वो इसका सबसे पहला त्यौहार मुझे लग रहा है यही है लेडीज़ का, तो बहुत अच्छा लग रहा है ये।
देखिए, हाथों में मेहंदी यहाँ पर लगाई जा रही है करवा चौथ के व्रत के लिए और भी यहाँ पर महिला पुलिसकर्मी हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। मैम आप बताएं, इस समय का तो सभी को इंतजार रहता है, लेकिन ड्यूटी निभाना, कई महिलाएं ऐसी भी हैं पुलिसकर्मी जो इस दिन भी अपने पति से मिल नहीं पाती है ड्यूटी की वजह से।
हाँ मैम, होता है ऐसे। अब हम हैं जो बेल्ट फोर्स में तकरीबन, या फिर जो दूसरी बेल्ट फोर्सेस हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, बहुत सारी वुमन है मैम जो पति से नहीं मिल पाती है, जिनके हस्बैंड बॉर्डर पे हैं, तो फिर भी मैम सभी ना व्रत रखते हैं अपने पति के लिए, क्योंकि एक श्रद्धा है हमारी एक जो हमारी एक मान्यता है कि हम अपनी पति की जो दीर्घायु उसके लिए व्रत रखें, वो स्वस्थ रहें, अच्छे रहें।
तो आप देखिए किस तरीके से जो महिला पुलिसकर्मी हैं चंडीगढ़ की, वो यहाँ पर मेहंदी लगा रही हैं करवा चौथ के लिए। एक बार तस्वीरें यहाँ पर आपसे साझा करना चाहेंगे। चंडीगढ़ की ये तस्वीरें हैं, यहाँ पर कार्यक्रम रखा गया है और आयोजित किया गया है, उनसे बातचीत करेंगे। सर, महिला पुलिसकर्मियों की अगर बात करें तो समय बहुत कम मिल पाता है उनके लिए, कैसे आपने सोचा कि इनके लिए इस तरीके की व्यवस्था की जाए?
देखो, ऐसे है कि करवा चौथ जनानियों के लिए एक इतना महत्वपूर्ण त्यौहार है कि इस सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट यह त्यौहार में अपने पति के प्रति उनकी श्रद्धा, विश्वास की भावना और भगवान सोलह श्रृंगार करके भगवान शिव जी और पार्वती का व्रत रखना, उसके अलावा निर्जला व्रत रख के रात को खाना खाना, तो कहीं ना कहीं हम उस संस्कृति से जुड़े हुए हैं। तो चाहे वर्किंग वुमन भी है जो इस संस्कृति से भाग तो नहीं सकती ना, तो उन्होंने भी ड्यूटी दौरान जैसे ड्यूटी ख़त्म हुई, आधा घंटा उनके पास है, तो हमारी कोशिश है कि वो भी इस त्यौहार को सेलिब्रेट कर पाए।
सर, तो एक बार फिर से तस्वीरें साझा कर देते हैं। जिस तरीके से इनकी तरफ से भी जानकारी दी गई है कि यहाँ पर व्यवस्था खास तौर से पुलिस कर्मियों के लिए की गई है। चौबीसों घंटे ये ड्यूटी पर तैनात रहती है। कानून व्यवस्था किस तरीके से बनाए रखें, सुरक्षा किस तरीके से सुदृढ़ करें, इनकी जिम्मेदारी रहती है। लेकिन इन सब जिम्मेदारी के बीच में किस तरीके से अपने परिवार के लिए एक पल निकाला जाए, उसकी ये कोशिश जरूर कर रहे हैं। कैमरामैन विकास के साथ Network10 के लिए चंडीगढ़ से ईशा ठाकुर।